आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बल्जानो ब्रांड का yoga blender. बल्जानो एक इटालियन कंपनी है और इटली फ़ेमस है अपने डिज़ाइंस के लिए और इस प्रोडक्ट में आप देखेंगे कि बहुत ही क्रिएटिवली इस ब्लेंडर को डिज़ाइन किया गया है। तो किस तरह से काम करता है वो सारी चीज़ें तो आप आगे देखेंगे ही। यहाँ पर बॉक्स में भी सारी चीज़ें मेंशन हैं कि किस तरह से क्या चीज़ें काम करती हैं और क्या इसके स्पेशल फीचर्स हैं। तो चलिए पहले इसको अनबॉक्स कर लेते हैं और उसके बाद हम इसके फीचर्स चेक करेंगे। पैकेजिंग इसकी काफ़ी अच्छी थी, ये बबल रैप होके आया है पूरा प्रोडक्ट अच्छे से और थर्माकोल लगा हुआ था ऊपर और नीचे। सबसे पहले इसकी सारी चीज़ें मैं निकाल लेती हूँ बाहर, उसके बाद वन बाय वन आपको दिखाती हूँ क्या क्या चीज़ें इसमें मिलती हैं। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें मैंने डिस्प्ले कर दी हैं। ये मैरून कलर की कॉम्पैक्ट सी मोटर है इसकी, इसे आप बेस कह सकते हैं। इसमें यहाँ पर ये बटन दिए हुए हैं सामने और ये है ब्लेंडिंग जार जिसके साथ ब्लेड अटैच है और ये डिटैचेबल है। इसके साथ ही इस तरह की पेट बॉटल मिलती है जिसमें आप जूस कैरी कर सकते हैं। पुशर है, साथ ही इसके साथ एक मैनुअल है और एक रेसिपी बुक और एक ब्रश दिया हुआ है जिससे आप इसके ब्लेड वगैरह क्लीन कर सकते हैं। तो किसी भी अप्लायंस को यूज़ करने से पहले उसका मैनुअल आप अच्छे से पढ़ लें ताकि आप अच्छे से उसको यूज़ कर पाएँ। इसके साथ रेसिपी बुक में भी काफ़ी सारी रेसिपी दी हुई हैं। इसमें आप सूप, स्मूदी, जूसेस काफ़ी तरह के ड्रिंक बना सकते हैं। और ये है एक जग जिसमें आप कलेक्ट करेंगे जो जूस में से निकलेगा तो उसके लिए ये दिया हुआ है। तो बस इतनी सी चीज़ें हैं इसके साथ में। अब इसे असेंबल कर लेते हैं। तो जो हमारी मोटर है इसके ऊपर हम इसको अटैच करेंगे, जो हमारा ब्लेंडिंग जार और ब्लेड असेंबली है ये साथ में ही रहता है इस तरह से। इसको आप डिटैच कर सकते हैं, उसके लिए यहाँ पर एक बटन दिया हुआ है, ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे लॉक और अनलॉक बना हुआ है। ये रेड बटन जब आप प्रेस करेंगे तो उससे आप इस ब्लेड को जार से अलग कर सकते हैं। इस तरह से इसको क्लीन करना काफ़ी इजी हो जाता है। तो ये देखिए रेड बटन मैंने प्रेस किया और इसको अनलॉक कर दिया। इस तरह से जार अलग हो जाएगा और ये ब्लेड वाला पोर्शन अलग हो जाता है। इसके ब्लेड काफ़ी ज़्यादा शार्प हैं और इसका डिज़ाइन आप देख सकते हैं नॉर्मल ब्लेंडर की तरह नहीं है। ब्लेड के नीचे भी स्पेस है जिसमें जूस सर्कुलेट होता है, तो वो उसका अलग प्रोसेस है, मैं आगे आपके साथ शेयर करूंगी। यहाँ पर दिया हुआ है ये ब्रश जिसकी हेल्प से आप इस ब्लेड को क्लीन कर सकते हैं। तो इसमें मेंशन भी है कि ब्लेड को आप हाथ नहीं लगाएं, बल्कि इस तरह से ब्रश की हेल्प से आप क्लीन करें, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा शार्प ब्लेड है इसकी। तो इस तरह से जार अलग हो जाता है, ब्लेड अलग हो जाती हैं, तो काफ़ी इजी हो जाता है इसको क्लीन करना और इसको असेंबल करना भी उतना ही ईजी है। जस्ट आपको इस तरह से रखना है इसे और इसको लॉक कर देना है। तो ये देखिए इस तरह से ये लॉक हो गया है।
तो उसे आप चेक कर लें और इसके बाद यहाँ पे साउंड होती है क्लिक की, इस तरह से लॉक हो जाता है और ये हमारी पूरी मशीन अच्छे से असेंबल हो गई है। अब जान लेते हैं इसके कुछ स्पेशल फीचर्स के बारे में। ये वर्ल्ड का फर्स्ट ऑटोमेटिक सीड सेपरेशन करने वाला ब्लेंडर है, यानी कि इसमें आप कोई भी फ्रूट या वेजिटेबल Seeds के साथ में डालेंगे तो सीड उसमें से ऑटोमेटिकली सेपरेट हो जाएंगे और आपको मिलेगा एकदम क्लियर जूस। इसमें सीड पीसे नहीं जाते हैं बल्कि वो सेपरेट हो जाते हैं। इसके साथ ही आप कोई भी वेजिटेबल और फ्रूट का जूस इसमें निकाल सकते हैं, स्मूदी बना सकते हैं। इसमें एक और स्पेशल फीचर है जो कि है साइक्लोनिक वाटरफॉल मोशन। यहाँ पे हैंडल के पास आप एक ट्यूब सी देख रहे हैं, इसके थ्रू जो भी जूस और स्मूदी आप इसमें बनाते हैं उसके सीड सेपरेशन होने के बाद वो पूरा जूस इसमें साइक्लोनिक मेथड में रोटेट करता है। ये बिल्कुल उसी तरह है जैसे कि हम अपना खाना 32 टाइम चू करते हैं, जिससे कि हमें मैक्सिमम बेनिफिट मिल पाए या जो भी न्यूट्रिशन हमारे फूड आइटम का है वो हमें मिल पाए। तो वो सारी चीज़ें इस मशीन में होती हैं, यानी कि वो पल्प को इस तरह से कर देता है कि वो इजी टू डाइजेस्ट होता है, साथ ही वो न्यूट्रिशन से भरा हुआ होता है बिना किसी न्यूट्रिशन लॉस के। इसके साथ ही इसमें स्टोन ग्राइंड टेक्नोलॉजी यूज़ होती है। इसकी ब्लेड को आपने देखा, उसके नीचे एक स्पेस बना हुआ है, तो बिल्कुल जैसे हमारे घराट होते थे जहाँ पे स्टोन के थ्रू ग्राइंडिंग होती थी, ये बिल्कुल उसी मैकेनिज्म पे काम करता है। तो जो न्यूट्रिशन है वो बहुत ही कम लॉस होता है। फीचर्स तो मैंने आपके साथ शेयर कर दिए इसके, अब इसकी परफॉर्मेंस की बारी है, तो चलिए कुछ बनाते हैं इसमें। तो आज मेरे पास है ग्रेप फ्रूट यानी कि चकोतरा, इस तरह का ये होता है, और इसके साथ हम मिलाएंगे इसमें अनार यानी कि पोमेग्रेनेट, क्योंकि इसका टेस्ट थोड़ा सा खट्टा मीठा टाइप होता है। अगर ये थोड़ा कच्चा रहता है तो खट्टा रहता है, अदरवाइज़ हल्का सा मीठा। तो इसके साथ हम पोमेग्रेनेट डालेंगे तो ये काफ़ी अच्छा टेस्ट देगा। तो हम बनाएंगे आज grapefruit pomegranate punch. इसके साथ हम थोड़ा सा फ्रेश फ्लेवर के लिए मिंट भी ऐड करेंगे। तो सबसे पहले इसको मैंने कट किया पीसेस में। इसके Seeds तो इजीली निकल जाते हैं क्योंकि काफ़ी बड़े Seeds होते हैं, बट इसका जो पल्प होता है वो निकालने के लिए इसके बाहर जो लेयर होती है उसे हटाना होता है क्योंकि वो काफ़ी थिक होती है और कड़वी भी होती है। तो यहाँ पर ये इंग्रेडिएंट हैं सिंपल से। यहाँ पर ग्रेप फ्रूट मैंने लिया है डेढ़ कप, अनार के दाने एक कप, थोड़ी सी मिंट और काला नमक। बस सिंपल से इंग्रेडिएंट है और बहुत ही यमी ये ड्रिंक बनता है। तो ये मैंने असेंबल भी कर दिया है और अच्छे से क्लीन कर लिया है जार को। सबसे पहले इसमें मैं डाल रही हूँ अनार। तो अनार में काफ़ी Seeds होते हैं, तो यहाँ पर हम चेक भी कर सकते हैं कि किस तरह से इसके Seeds सेपरेट होते हैं और किस तरह का पल्प हमें मिलता है। इसके बाद मैंने थोड़ी सी मिंट ऐड की। मिंट से इसमें काफ़ी फ्रेश फ्लेवर आएगा। इसके बाद ग्रेप फ्रूट डाल दिया है और अब डाला है ब्लैक सॉल्ट, ये आप एंड में भी डाल सकते हैं। इसके बाद इसको लिड से कवर कर दिया है। आप इसमें थोड़ा सा पानी ज़रूर डालें। मैंने स्टार्टिंग में जब चलाया था तब पानी नहीं डाला था, तो काफ़ी थिक पल्प इसका निकला था। तो यहाँ पर आप हाफ ग्लास में पानी ऐड कर सकते हैं। और अब जस्ट इसको ऑन करना है और ये देखिए इसका साइक्लोनिक मेथड इससे पूरा पल्प ऊपर नीचे जा रहा है, साथ ही स्टोन ग्राइंड टेक्नोलॉजी है तो उसमें से पल्प बिल्कुल चू होके निकलेगा, यानी कि आपको फाइबर जिस तरह का चाहिए उस तरह का आपको मिलेगा। अगर आप लो स्पीड पर रखते हैं तो थिक फाइबर रहेगा, मीडियम पर रखते हैं तो उस तरह का, और अगर आप फुल स्पीड पर इसको करते हैं लास्ट में तो आपको बिल्कुल फाइन इसका जूस मिलेगा। तो मैंने ये जस्ट मीडियम पे रखा ताकि एक स्मूथ टेक्सचर वाला जूस हमें मिले। यहाँ पर आप अंदर देख ही सकते हैं, सिर्फ इसमें सीड है, कोई भी पल्प नहीं है। अगर आपको लगता है इसमें पल्प है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी और डालें, अगेन चला लें और फिर इसको निकाल लें। जब आप इसमें से जूस निकाल रहे हैं उस टाइम पे आप स्पीड हाई रखें ताकि मैक्सिमम इसमें से एक्सट्रैक्ट होके आपके जार में आ जाए। अब इसको हम सर्व कर लेते हैं। आप देख ही सकते हैं कितना रिफ़्रेशिंग ये जूस लग रहा है। और इसमें आप हल्का सा काला नमक और डाल सकते हैं, साथ ही में जीरा पाउडर ऐड कर सकते हैं और ये यमी सा फ्रेश ड्रिंक पीने के लिए एकदम रेडी है। काफ़ी रिफ़्रेशिंग था ये और इसमें बीज कोई भी नहीं था, ना अनार का और ना ही जो ग्रेप फ्रूट का हल्का सा कड़वापन रहता है वो भी इसमें कहीं नहीं था। बहुत ही स्वीट ये जूस बनकर आया था और काफ़ी ज़्यादा रिफ़्रेशिंग। तो इस तरह से परफॉर्मेंस वाइज भी मुझे काफ़ी अच्छा ये लगा। आप इसमें नेक्स्ट कौन सी रेसिपी चाहते हैं कि मैं आपको बनाकर दिखाऊं, आप मुझे कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। अगर आपको ये प्रोडक्ट अच्छा लग रहा है तो इसके बारे में जो भी इंफॉर्मेशन है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप उसे वहाँ से चेक कर सकते हैं। बहुत ही ब्यूटीफुली डिज़ाइन है, साथ ही परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है। तो अगर आप कुछ ऐसा जूसर ढूंढ रहे हैं जो कि आपको पल्प भी दे, साथ में Seeds उसमें नहीं आए, तो काफ़ी सारे फ्रूट्स ऐसे होते हैं जो Seeds रहते हैं उसमें बहुत तंग करते हैं, जब उनका जूस हम बनाते हैं उससे टेस्ट बिगड़ जाता है, तो इसमें वो कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो आप इसे ज़रूर चेकआउट कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आज का ये रिव्यू आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर करना नहीं भूलें। मैं मिलती हूँ किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching, have a nice day.